Chandrapal Singh Yadav ji.
माननीय सभापति जी, आज सूखे की विषम परिस्थितियों में मुझे इस विषय पर चर्चा में भाग लेने का अवसर दिया, इसके लिए मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। मान्यवर, जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारे देश की आर्थिक स्थिति पूरी तरीके से किसानों पर निर्भर करती है और किसान आज बुरी तरीके से आफत में है, किसान आज बुरी तरीके से परेशान है। कभी सूखा तो कभी बाढ़, कभी ओलावृष्टि, कभी आंधी और तूफान, सारी आपदाएँ किसान के ऊपर आती हैं। किसान आज आत्महत्या करने के लिए मजबूर है। मान्यवर, मैं सदन के माध्यम से माननीय मंत्री जी से, भारत सरकार से ये निवेदन करना चाहूंगा कि आज किसान ही क्यों आत्महत्या कर रहा है? आज कोई नौकरी करने वाला व्यक्ति आत्महत्या क्यों नहीं करता? आज कितने इंजीनियर्स ने आत्महत्या की है, आज कितने डॉक्टर्स ने आत्महत्या की, कितने दुकानदारों ने आत्महत्या की, कितने, कितने उद्योगपतियों ने आत्महत्या की। आज भुखमरी के कगार पर पहुंच करके किसान आत्महत्या करने के लिए मजबूर हो रहा है, क्योंकि किसान खेती के लिए ऋण लेता है और फसल जब बर्बाद हो जाती है तो किसान जब ऋण वापस नहीं कर पाता, उसको घर में अपने बच्चों की पढ़ाई लिखाई भी देखना है, उसको अपनी बेटी के हाथ पीले भी करना है, उसको जो है अपने बूढ़े बाप के इलाज का भी प्रबंध करना है। तमाम व्यवस्थाएँ जो साल भर की व्यवस्था है वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो जाती हैं। इसलिए मान्यवर, किसान मजबूरी में एक रास्ता अपनाता है कि वो आत्महत्या करने के लिए मजबूर हो जाता है। आज आवश्यकता है हमें, उत्तर भारत पूरी तरीके से सूखे के चपेट में है। वैसे तो लगभग आठ राज्य, देश के आठ राज्य सूखे की चपेट में हैं। विशेष रूप से उत्तर प्रदेश का एक बहुत बड़ा भाग सूखे की चपेट में है। लगभग उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा पचास जिलों को सूखाग्रस्त घोषित किया गया है। मान्यवर, भारत सरकार से मदद चाहिए है। मान्यवर, मैं निवेदन करना चाहूंगा कि पिछले, पिछले वर्ष में जब ओला पीड़, ओला पड़ा था उत्तर प्रदेश की सरकार ने भारत सरकार से मांग की थी और भारत सरकार ने ऐलान भी किया था कि तेरह हजार रुपए प्रति हेक्टेयर के हिसाब से किसानों को मुआवजा उपलब्ध कराया जाएगा। लेकिन मान्यवर, मैं बड़े दुख के साथ इस सदन में कहना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने अपने संसाधनों से तो किसानों को मुआवजा उपलब्ध कराया, लेकिन भारत सरकार की तरफ से जो मदद होना चाहिए थी, भारत सरकार की तरफ से मदद नहीं हो पाई, क्योंकि क्योंकि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार थी। इसलिए मान्यवर, मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि आज सूखा पड़ा है और सूखे के हालात इतने गंभीर हैं, लोगों को पीने का पानी नहीं मिल पा रहा है। मैं जिस क्षेत्र से आता हूं, बुंदेलखंड से, बुंदेलखंड में आज एक एक बूंद पानी के लिए लोग तरस रहे हैं। एक तरफ खरीफ की फसल पूरी तरीके से नष्ट हो गई है, रबी की फसल लोग बोने के नहीं बो पा रहे हैं, मजबूर हो गए हैं, आज उनकी बुआई पूरी तरीके से नहीं हो पा रही है। मान्यवर, पिछले दिनों माननीय पूर्व कृषि मंत्री शरद पवार जी हम लोगों के बीच में मौजूद हैं। माननीय मंत्री जी की और सरकार की तरफ से हमें एक बुंदेलखंड के लिए एक पैकेज मिला था और उस पैकेज के माध्यम से बुंदेलखंड में पानी उपलब्ध कराने के लिए तमाम प्रकार से संसाधन जुटाए जाने के प्रयास किए गए थे। तमाम चेक डैम्स बनाए बनाने जाने की व्यवस्था थी, सिंचाई के संसाधनों का विस्तार करने की जहां व्यवस्था थी, वहीं दूसरी तरफ बड़े-बड़े तालाब बनाए जा रहे थे, दूसरी तरफ मंडियां बनाई जा रही थी, तमाम विकास के काम हो रहे थे और उस उन कामों की वजह से बुंदेलखंड के लोगों में कुछ आशा बंधी थी। बुंदेलखंड के लोग सोचते थे कि आने वाले दिनों दिन हमारे लिए खुशहाली खुशहाल होंगे, लेकिन मान्यवर, बुंदेलखंड का वो पैकेज आ, आ, आने वाले वर्षों में पूरी तरीके से उसको निरस्त कर दिया गया है। बुंदेलखंड के पैकेज को रोक दिया गया है। मैं इस सदन के माध्यम से माननीय मंत्री जी से निवेदन करना चाहता हूं, क्योंकि माननीय मंत्री जी पूरी तरीके से एक किसान के पुत्र हैं, किसान परिवार से निकले हुए व्यक्ति हैं, वो किसान की पीड़ा को अच्छी तरीके से समझते हैं। मैं इस सदन के माध्यम से उनसे निवेदन करना चाहता हूं कि बुंदेलखंड का पैकेज जो सरकार की तरफ से स्वीकृत किया गया था, जिसको रोक दिया गया है, उसको तत्काल भारत सरकार की तरफ से रिलीज किया जाए, जिससे कि वहां विकास के कार्य हो सके और वहां के लोगों को लाभ मिल सके। मान्यवर, माननीय माननीय सभापति जी, ये कोई मामला एक दिन का नहीं है। एक तरफ बरसात होती है, दूसरी तरफ बाढ़ आ रही है, जलवायु में जो परिवर्तन आ रहा है, ये पूरी तरीके से स्थायी व्यवस्था हो गई है। हम बुंदेलखंड की बात करते हैं, कोई वर्ष ऐसा नहीं जाता जब रबी की फसल की बुआई होना होती है तब सूखा पड़ जाता है, और जब फसल पक करके किसी तरीके से मेहनत से तैयार होती है तो उस फसल पर ओला पड़ जाता है, कभी तूफान आ जाता है। पिछले पांच वर्षों से बुंदेलखंड के किसानों के घर में फसल का दाना नहीं जा पाया है, बुरी तरीके से परेशान है। आत्महत्या किसान नहीं करेगा तो क्या करेगा? इसलिए हम इस सदन के माध्यम से माननीय मंत्री जी से ये अनुरोध करना चाहते हैं कि जहां आज सूखा भी पड़ रहा है, दूसरी तरफ बाढ़ भी आ रही है, इसलिए अब स्थायी व्यवस्था करने की आवश्यकता है। हम उनसे निवेदन करना चाहते हैं कि भारत सरकार को एक नेक्स्ट नेशनल एक्शन प्लान, जो राष्ट्रीय कार्य योजना तैयार करने की आवश्यकता है, जिनमें तमाम बिंदुओं पर गौर करने की आवश्यकता है। आज जो है, जो सूखा पड़ता है, जो ओला पड़ता है, जो तूफान आता है, उसकी जांच के लिए एक दल जाता है। मान्यवर, मैं इसमें इस सदन के माध्यम से कहना चाहता हूं कि अधिकारियों का दल उस क्षेत्र में जाकर के ना तो सूखे का आकलन कर सकता है, ना बाढ़ का आकलन कर सकता है, ना जो है ओले, ओलावृष्टि का आकलन कर सकता है। हमें जो है नौकरशाही पर पूरी तरीके से आधारित नहीं रहना चाहिए, हमें कुछ इस तरीके के नॉर्म्स बनाना चाहिए, क्योंकि ये भी होता है एक गांव में सूखा पड़ता है, पता लगा एक गांव में ओला पड़ गया, दूसरे गांव में पता लगा ओला नहीं पड़ा, एक गांव का नुकसान हो गया। आप जब सर्वे करते हैं, देखते हैं कि पूरी तहसील में सूखा पड़ा है कि नहीं पड़ा है, पूरी तहसील में ओला पड़ा है कि नहीं पड़ा है, उसके आधार पर आप उनको जो है मुआवजा देने का काम करते हैं। हम आपसे सदन के माध्यम से ये निवेदन करना चाहते हैं कि नौकरशाही से के हस्तक्षेप को समाप्त करके और आपको अपनी एक किसानों की टीम बनाना चाहिए, जो टीम जाकर के स्वयं सर्वेक्षण करके जनपद का सर्वेक्षण करके सरकार को दे, सरकार को उसको स्वीकार करना चाहिए। मान्यवर, बीमा बीमा का प्रावधान तत्काल लागू होना चाहिए, क्योंकि आज बीमा जो बीमा है, बीमा किसान लेता है, आज जब ऋण लेने के लिए जाता है तो तमाम बीमा कंपनियां पहले से प्रीमियम काट लिया करती हैं, उनको बीमा का प्रीमियम तो लग जाता है, लेकिन सूखा पड़ गया, ओला पड़ गया, उनका जो है बीमा किसानों को नहीं मिलता। पिछले वर्षों के जब ओले पड़े थे, पिछले वर्षों का ओला पीड़ितों का किसानों का बीमा आज तक किसानों को उपलब्ध नहीं हो पाया। किसान फाइल लेकर के चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन किसान को बीमा नहीं मिल पा रहा है। मान्यवर, माननीय मंत्री जी से निवेदन करना चाहते हैं कि एक्शन प्लान में आपको मौसम विभाग के, के सूचना के आधार पर तमाम जो है घोषणाएं की जानी चाहिए। अगर किसान को पहले से पता है कि इस साल सूखा पड़ने वाला है, इस साल बाढ़ आने वाली है, इस साल तूफान आने वाला है, तो किसान उसकी तैयारी कर सकता है। हम तो परंपरागत खेती कर रहे हैं, हम तो गेहूं बोते हैं, हम तो जो है धान बोते हैं, हम तो चना बोते हैं, लेकिन उनमें पानी की आवश्यकता होती है और अगर पानी नहीं मिल पाता तो फसल पूरी तरीके से नष्ट हो जाती है। हमें नई तकनीकी आधार पर खेती करने के लिए किसानों को जागृत करना चाहिए।
ड्रिप इरिगेशन है, ड्रिप इरिगेशन है या और तमाम प्रकार की नई तकनीकी आधार पर तैयार किया हुआ बीज जिसमें कम पानी की आवश्यकता हो, अगर वो किसानों को उपलब्ध कराया जाएगा तो निश्चित रूप से किसान अच्छी खेती कर पाएगा। सूखे बाढ़ के मौके पर किसान को जिंदा रहने के लिए, किसान को पेट भरने के लिए जो है आज आवश्यकता है कि सरकार की तरफ से मदद उपलब्ध कराई जाए। आज मान्यवर लोग खेती खेती छोड़ छोड़ करके भाग रहे हैं, खेती नहीं करना चाहते, क्योंकि खेती करने वाले से ज्यादा आमदनी रिक्शा चलाने वाले की है। लोग, तमाम लोग जो रिक्शा चलाने के लिए दिल्ली आ जाते हैं, बंबई चले जाते हैं, हमारे क्षेत्र में तमाम बुंदेलखंड के लोग आकर के जो है अपना अपना क्षेत्र छोड़ करके पलायन करके रोजगार के जो है रोजगार के लिए दिल्ली, बंबई और आसपास लोग घूम रहे हैं और रोजगार पाने का काम कर रहे हैं, जिससे कि उनका पेट भर सके, उनको खाना मिल सके। इसलिए हम आज आज आप इस सदन के माध्यम से आपसे अनुरोध करना चाहते हैं कि किसानों की आज जो दुर्दशा है, किसानों की जो आफत है, किसानों जो परेशानी में है, उसके लिए आपको मदद करने की आवश्यकता है। आपको मदद करनी चाहिए और मदद करके तमाम जो वैकल्पिक संसाधन किसान को उपलब्ध कराया जाना चाहिए। जैसे फूड प्रोसेसिंग के लिए अगर गांव में इकाई स्थापित की जाए तो किसान कम से कम अगर खेती नहीं होगी तो प्रोसेसिंग के माध्यम से जो थोड़ा बहुत पैदा किया उसके माध्यम से आमदनी कर सकता है। किसान पशुपालन कर सकता है। अगर अच्छी डेयरी स्थापित की जाए, किसान के दूध की सही कीमत अगर किसान को मिले, किसान अच्छा दूध का उत्पादन करके और अपना पेट भर सकता है, अपने बच्चों का पेट भर सकता है। आज जहां पानी है भी मान्यवर, उसका कोई कोई जो है प्रबंधन नहीं है। हमारे यहाँ नदियां हैं, पानी आता है, लेकिन बरसात के समय पूरी तरीके से बह करके निकल जाता है, उसका प्रबंधन ठीक तरीके से नहीं हो पाता। हम इस सदन के माध्यम से माननीय मंत्री जी से निवेदन करना चाहते हैं कि जो बुंदेलखंड पैकेज दिया गया था उत्तर प्रदेश में बुंदेलखंड क्षेत्र के लिए, अगर बुंदेलखंड पैकेज का पैसा उपलब्ध कराया जाएगा तो निश्चित रूप से नदियों के माध्यम से जो पानी आता है उसका प्रबंधन हो सकता है। बड़े बड़े तालाबों में पानी भर के उनको सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराई जा सकती है।
Doctor Yadav, please conclude.
मान्यवर, चेक डैम बना करके उनको पानी की सुविधा उपलब्ध कराई जा सकती है।
Please conclude.
आज किसानों के सामने जो गंभीर समस्या है उसका हल केवल एक ही है कि किसान की मदद के लिए हम हम लोगों को सोचना पड़ेगा, हम लोगों को विचार करना पड़ेगा, सरकार को विचार करना पड़ेगा। सरकार सरकार अगर सोचेगी, सरकार अगर संसाधन उपलब्ध कराएगी, प्रदेश की सरकारों को मदद करने के काम करेगी। आज सूखाग्रस्त क्षेत्र में उत्तर प्रदेश की माननीय अखिलेश यादव की सरकार अपने संसाधनों से किसानों की मदद करने का काम कर रही है, किसान गरीब किसानों को संसाधन उपलब्ध कराने का काम कर रही है। मैं इस मंच इस सदन के माध्यम से भारत सरकार से ये निवेदन करना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश की सरकार को कम से कम दस हजार करोड़ रुपए का पैकेज मिलना चाहिए, जिससे कि वहां के सूखे सूखे से निपटा जा सके, वहां के किसानों की मदद की जा सके, वहां पे तमाम जो अभावग्रस्त क्षेत्र है वहां संसाधन उपलब्ध कराए जा सके।
धन्यवाद। धन्यवाद धन्यवाद।
इसलिए हम आज इस सदन के माध्यम से आपसे निवेदन करते हैं।
डॉक्टर यादव
बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।
धन्यवाद।